जेश्री हरी स्प्रीचल ग्यान में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आज है 4 जुलाई, आज से शुरू हो रहा है सावन मास तो आज के दिन हम जानेंगे शिव पुरान में वर्नित शिव के प्रिय पोष्प के बारे में किस पुष्प से कौन सा वर्दान मिलता है ये भी जानते हैं लेकिन उससे पहले अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें शिव पुरान के अनुसार शिव जी को इन पुष्पों को अरपन करने से मनवांचित परिणाम प्राप्त होते हैं सबसे पहले लाल वेर सफेद आंकड़े के पुष्प से भगवान शिव का पूजन करने पर मौक्ष की प्राप्ती होती है 2. भगवान शिव की पूजा चमेली के पुश्प से करने पर वाहन सुख मिलता है 3. अलसी के फूल से शिव की पूजा करने पर मनुश्य भगवान विश्णु को प्रिय हो जाता है 4. शमी वरक्ष के पत्तों से पूजन करने पर मौक्ष प्राप्त होता है 5. बेला के पुष्प से पूजा करने पर सुंदर्वर शुशील पत्मे मिलती है 6. जुही के पुष्प से भगवान शीव की पूजा करने तो घर में कभी अन्निकी कमी नहीं होती 7. कनेर के पुष्प से भगवान शीव की पूजा करने से नए वस्तर मिलते है 9. धतूरे के पुश्प से पूजन करने पर भगवान शंकर सुयोग्य पुत्र प्रदान करते हैं जो कुल का नाम रोशन करता है 10. लाल डंठल वाला धतूरा शिव पूजा में शुब्ध माना गया है 11. दुर्वा से भगवान शिव की पूजा करने पर उम्र बढ़ती है जानकारी आपको अच्छी लगी है तो प्लीज इसको लाइक करें, वीडियो को शेर करें, कमेंट करें इसी तरह की और वीडियो को देखने के लिए प्लीज मेरे चानल को जरूर सब्सक्राइब करें जिससे मिलेगा मुझे मोटिवेशन इसी तरह से और वीडियो को बनाने और अपलोड करने के लिए थैंक्स फॉर वाचिंग गाईज